वेलकम टू नेक्स्ट एक्जाओं आज है 11 जून 2018 और 11 जून 2018 से करेंट अपरस के जितने भी इंपोर्टन कुश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखें लाश्ट में मैं आपसे कुश्चन कूछ हूँगा उसका आंसर आपको कमेंट बोक्स में बताना है और आप आज के इस वीडियो की पीडियाप फाइल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुश्चन है बारत ने ब्रह्म्वा पुत्र जल डेल्टा साजाकरण के लिए किस देश के साथ समझौते पर हस्ताचर के हैं तो ये चीन के साथ समझौते पर हस्ता चरके हैं भारत ने यानि कि इस कुश्चन का C उप्सन सही है आप जानते हैं अभी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसी चीन की यात्रा पर गए हैं संगाई सयोग संगिटन के सिखर सम्मिलन में हिस्सा लेने के लिए और वहीं पे उन्होंने चीन की राश्पती सी जिन्पिंग के साथ मुलाकात की और दो प्रमुक समझोतों पर हस्ता चरकी हैं अब ये दो प्रमुक समझोते कौन से हैं एक तो यही है ब्रमुक पुत्र जल डेल्टा साजाकरण समझोता और एक है गैर पास्मती चावल के निर्यात का समझोता तो ये दो प्रमुक समझोतों पर हस्ता चरकी हैं प्रतानमंत्री मोदी ने चीन के साथ अब यहाँ पर ब्रह्मपुत्र जल डेल्टा साजाकड की बात आई है तो ब्रह्मपुत्र नदी से कुछ ऐसे कोशन है जो अकसर कम्टिटिव एक्जाम में पूछे जाते रहते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ उन्हें आप याद रखिए एक तो यही कोशन पूछा जाता ब्रह्मपुत नदी का उद्गम इस्तल है तिबबत में मांण चरुबर के पास चेमा यूंग्दुम नामक इस्तान पर और एक ब्रह्मपुत्र नदी से कुछन ये पूछा गया है कि ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे भारत का कौन सा सहर इस्तित है जैसे लखनव गोंटि नदी के किनारे इस्तित है ऐसे ही गोहाटी ब्रह्मपुत नदी के किनारे इस्तित है ये आपको याद रखना है लखनव तो आपको याद रहता है कि गोमती नदी के किनारे इस्तित है आप ये भी याद रखिए कि गोहाटी ब्रह्मपुत नदी के किनारे इस्तित है तो ये क कुछ important fact है ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में यह आपको याद रखने है अब एक interesting fact भी है यह मैं आपको बता रहा हूँ इंडिया की जितनी भी नदिया है सब के नाम इस्त्रिलिंग है लेकिन ब्रह्मपुत्र इकलोती ऐसी नदी है जिसका नाम फुलिंग है तो यह एक interesting fact है इसे भी आप याद रखिए अब यह समझोता हुआ है चीन के साथ तो पहले आप मैपने देखिए यह है चीन चीन की capital है पीजिंग चीन की currency है रेंड मिन वी चीन के present time पे president है C. जिन पिंग तो इतना आपको चीन के बारे में पता होना चाहिए नए शोशन है आली में junior Asia athletics में 800 मीटर की दोड़ में किसने सवड़ पदक जीता है तो यह जीता है अनुक कुमार ने यानिकि इस question का C option सही है यह जो आपको image में दिख रहे हैं यही है अनुक कुमार और इनोंने junior Asia athletics में 800 मीटर दोड़ में सवड़ पदक जीता है और यह उत्तराखंड के हैं अब यह उत्तराखंड के हैं तो पहले आप map में देखिए यह है उत्तराखंड उत्तराखंड की capital है दैरादून उत्तराखंड के present टैम पे governor है कृष्णकांद पॉल तो इतना आपको उत्तराखंड के बारे में पता होना चाहिए चलते हैं next question नेक्स question है हाली में पेजल और स्वच्चता मंत्राले ने स्वच्च भारत मिसन के लिए कितने जिलों को फुले में सौच मुक्त गोसित किया है तो यह पेजल और स्वच्चता मंत्राले ने 391 जिलों को फुले में सौच मुक्त गोसित किया है यानि कि ODF गोसित किया है यह ODF की full form आपके लिए most important है इसको आपको याद रखना है अभी आप newspaper में news channel पे हर जगह ODF सुनते होंगे और यह बहुत important term है इसकी full form आप याद रखिए इसकी full form होत है open infection free क्योंकि स्वच्च भारत मिशन पे government का बहुत जादा जोर है तो यह ODF की full form आपसे किसी न किसी committee डेख्जम में पूछी जा सकती है इसकी full form आप याद रखिए ने स्वोशन है हाली में केंदری स्वास्त मंत्राले ने आयुस्मान भारत मिशन योजना को कितने नए रा द्राज और चार नए केंद्र सास्थी प्रदेसों में लागो करने की गोशना की है केंदी स्वास्थ रहें आप को पता होना चाहिए कि मंत्री मंत्री कौन है स्जेबी नडडा यहापको इमेज में यही है JP नटा और यही है हमारे प्रिजेंट टेंप पे केंदरी स्वास्ते मंत्री तो इस कुश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है चलते हैं नेक्ष कुश्चन पर नेक्ष कुश्चन है आली में रंगमंच के व्यक्तित सुक्राचार रवा का निदन हो गया वे किस से थे तो यह असम से थे सुक्राचार रवा यानि कि इस कुश्चन का B option सही है यह जो आपको इमेज में दिख रहे हैं यही थे सुक्राचार रवा और इनका 41 बरस की उम्र में निदन हो गया है और यह असम से संबंदित थे तो पहले आप मैप में देखिए असम यह जो इसम के बारे में आपको इतना पता होना चाहिए नेक्स कुश्चन है हाली में किसकी रिपोर्ट के अनुसार भारत में पीते साल प्रत्यच निवेस नौ फीजदी कम हुआ है प्रत्यच निवेस यानि कि FDI Foreign Direct Investment तो पीते साल की तुलना में नौ फीजदी कम हुआ है UNCTAD की र फुल्पाम है United Nation Conference on Trade and Development तो इसकी फुल्पाम आप याद रखिये UNCTAD की फुल्पाम होती है United Nation Conference on Trade and Development तो इसकी फुल्पाम आपको याद रखिनी है Next Question है हाली में किसने गोशना की है कि सीमाई इलाकों की सुरच्चा के लिए अलग से दो बटालियन तयार की जाएंगी तो यह केंद सरकार ने गोशना की है यानि कि इस कुशन का B option सही है हमारे present time के ग्रह मंतरी राजनास सिंग ने ये गोशना की है कि सीमाई इलाकों में 0 से लेकर 10 किलोमेटर तक की सुरच्चा के लिए अलग से दो नई बटालियन तयार की जाएंगी यह गोशना की है हमारे ग्रह मंतरी राजना सिंग नहीं यह जो आपको image में दिख रहे हैं यही है हमारे present time पर ग्रह मंतरी राजना सिंग next question हाली में आई एक report के अनुसार भारत में ग्रामीड स्वच्चता coverage कितने प्रत्सत पूरा हो चुका है तो अभी हाली में एक report आई है और इस report के अनुसार भारत में ग्रामीड स्वच्चता coverage 85% पूरा हो चुका है यानि कि इस question का C option सही है आप जानते हैं स्वच्च भारत मिशन चल ला है और स्वच्च भारत मिशन कब शुरूबा था यह आप गया रखना है 2 October 2014 को सुरूबा था स्वच्च भारत मिशन और इसका target है 2 October 2019 तक पूरे भारत को स्वच्च करना 2 October 2019 को गांधी जी की 150 मी जैनती होगी और गांधी जी की 150 मी जैनती पर भारत को पूरी तरह स्वच्च करना लच्च है स्वच्च भारत मिशन का तो ये भी आपको याद रखना है चलते हैं next question पे नेक्स कोशन है किसकी report के अनुसार भारत में banking sector में सुदार करना जरूरी है तो ये IMF की अभी एक report आई है जिसकी अनुसार भारत में banking sector के अभी हालत बहुत खराब है और banking sector में सुदार करना बहुत जरूरी है अब ये report है IMF की तो IMF के वारे में आपको पता होना चाहिए सबसे पहले तो आपको IMF की full form पता होनी चाहिए IMF की full form होती है International Monetary Fund क्या होती है IMF की full form International Monetary Fund IMF की इस्तापना होती है 27 दिसंबर 1945 को और इसका headquarter है Washington DC में तो इतना आपको IMF के वारे में पता होना चाहिए next question हाली में किस company ने भारत के 400 railway station पर सपलता पूर्बग Wi-Fi शुरूप किया है तो यह Google ने शुरूप किया है भारत के 400 railway station पर सपलता पूर्बग Wi-Fi यानि कि इस question का C options है अब यह Wi-Fi शुरूप किया है Google ने तो Google के बारे में आपको पता होना चाहिए Google पे तो आप आए दिन साच करते रहते हैं लेकिन आपको पता होना चाहिए कि Google का headquarter कहां पर है Google का headquarter है California में और Google के present time पर CEO है सुन्दर पिचाई तो इतना आपको Google के बारे में पता होना चाहिए अब यहां पर यह जो जो टर्म आए है Wi-Fi इसकी full form कई बार competitive exam में पूछी गई है Wi-Fi की full form होती है wireless fidelity क्या होती है Wi-Fi की फौल पॉम भी आपको याद रखनी है चलते ही next question हाली में किस राज्य के बूजल में uranium का उच चिस्तर पाया गया है तो राजस्तान के बूजल में uranium का उच चिस्तर पाया है अभी हाली में यानि कि इस question का डी option आई है आप जानते है राजस्तान में वैसे ही पानी की कमी है और अभी एक नई रिपोर्ट आई है कि राजस्तान की पानी है उसमें यूरेनियू की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ गई है। आप इस कुशन का सई यूरो तो पहले आप मैप में देखिए यह है राजस्तान की कैपिटल है जैपोर इसे पिंक सीटी भी कहा जाता है। प्रिजेंट टेम पे चीप मेरिष्टर है स्रीमती वसंदरा राजे और राइस्तान के प्रिजेंट टेम पे गवर्नर है कल्लेंड सिंग तो इतना आपको राइस्तान के बारे में पता होना चाहिए हाली में CRPF के किस जवान को मर्डो प्रांत प्रदार मंत्री पुलिस प्रदक प्रदान किया गया है तो ये थे हरविंदर सिंग इनको अभी हाली में मर्डो प्रांत प्रदार मंत्री पुलिस प्रदक प्रदान किया गया है यह जो आपको इमेज में दिख रहे हैं यही थे हरविंदर सिंग हुआ कहता बैशनो देवी पर यात्रियों को बचाते हुए इनकी जान चली गई थी उस खलन में दबकर इनकी जान चली गई थी यात्रियों को बचा रहे थे उसी टाइम इकी जान चली गई थी और उसी के ल आया गया था यानि कि इस question का C option सही था इस question का answer लगवत सभी लोगों ने सही दिया है अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाली में राश्टपती ने राणी अनन्नास को किस प्रदेश का राजफल गोसित किया है चार उप्शन का answer बहुत आसानी से बता देंगे जो भी question में आपसे पूछता हूँ उसका answer आप जरूर दिया करो अगर आपको कोई भी doubt होता है तो आप Instagram पे इंद्रेसRC Instagram पे इंद्रेसRC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हो और कोई भी doubt डिसकस कर सकते हो और इसके अलाबा हम हमारे Facebook पेज पर अलग-अलग competitive exam में पूछे गए previous year की question कोश्ट करते हैं तो आप Facebook पर next exam सर्च करके हमारा Facebook पे जोइन कर सकते हैं तो यह था आज का हमारा current affairs का वीडियो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज comment box में जरूर बताना और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे like और share जरूर करना और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरूर कर लें आपको इस चैनल से झाल झाल झाल